gonu jha अपनी तीव्र बुद्धि के कारण न केवल मिथिला में प्रसिद्ध थे, बल्कि उनकी प्रसिद्धि दूर दराज तक पहुंच गई थी। उनके वाणी चातुर्य की सराहना मिथिला नरेश कई बार भरे दरबार में कर चुके थे। gonu jha के कारनामों की चर्चा नमक मिर्च लगाकर उनसे जलने वाले भी लोगों से करते रहते थे। gonu jha ने अपनी अक्लमंदी के नए कीर्तिमान स्थापित किए थे। उन कीर्तिमानों में एक था गांव में चोरी की घटनाओं पर अंकुश लगाना। अपनी बुद्धि के बूते gonu jha ने गांव में सक्रिय चोर गिरोह को न केवल पकड़वाया था बल्कि उन्हें सजा भी दिलाई थी। सजा काट रहे चोर संकल्प ले चुके थे कि सजा की अवधि पूरी होने के बाद जैसे ही वे कारागार से बाहर आएंगे वैसे ही gonu jha को मजा चखा देंगे। चोरों की सजा की अवधि भी पूरी हुई और वे कारागार से बाहर भी आ गए। अपने संकल्प के अनुरूप कारागार से निकलकर वे सीधे gonu jha के आवास की ओर गए और gonu jha के मकान के आसपास मंडराने लगे। सूरज डूब चुका था, नीम अंधेरा फैला हुआ था। चोरों के सरदार ने अपने साथियों को बुलाकर कहा, तुम लोग घर जाओ, आज मैं अकेले ही gonu jha के घर में चोरी करूंगा। जो कुछ भी हाथ लगेगा उसमें तुम सभी को बराबर का हिस्सा मिलेगा। चोरों में से एक ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि चोरों के सरदार ने कहा, कोई अगर मगर करने की जरूरत नहीं। gonu jha मेरा शिकार है, उससे मुझे अकेले निपटने दो। तुम लोग अपने अपने घर जाओ, अपने बाल बच्चों से मिलो, मुझे अकेला छोड़ दो ताकि मैं gonu jha से निपटने के लिए कोई तरकीब सोच सकूं। gonu jha को अपने तिकड़मी दिमाग का बड़ा गुरूर हो गया है। मैं उसे ऐसा सबक सिखाना चाहता हूं कि वह जिंदगी भर याद रखे और अपने दिमाग पर इतराना भूल जाए। बात सरदार की थी, किसी दूसरे चोर को कुछ भी बोलने की हिम्मत नहीं हुई। सरदार अकेला छोड़कर शेष सभी चोर अपने अपने घर की ओर चल दिए। चोरों का सरदार gonu jha के घर की चहारदीवारी के पास चहलकदमी करने लगा। उसने अपने कंधे पर लटक रहा गमछा हाथ में ले लिया और अपने माथे पर लपेट लिया पगड़ी की तरह, और फिर वहीं टहलने लगा। gonu jha दरबार से निकलकर बाजार होते हुए लौट रहे थे। हाथ में एक झोला था जिसमें उन्होंने कुछ सब्जी भाजी खरीद कर रख ली थी। उनकी पत्नी ने सुबह ही कहा था, शाम को सब्जी लेते आइएगा, नहीं तो रात को खाने में सब्जी नहीं मिलेगी, अचार मुरब्बा से ही काम चलाना पड़ेगा। डॉट फिर मुझसे कुछ मत कहिएगा। gonu jha जब अपने अहाते की तरफ मुड़ने लगे तो चोरों का सरदार निश्चिंत भाव से चलता हुआ उनके पास आ गया और बोला, राम राम पंडित जी। gonu jha ने उसकी तरफ देखा तो पहचान नहीं पाए कि यह आदमी कौन है, फिर भी औपचारिकतावश उन्होंने जवाब दिया, राम राम।
gonu jha ने उसकी तरफ देखा तो पहचान नहीं पाए कि यह आदमी कौन है। फिर भी औपचारिकतावश उन्होंने जवाब दिया, राम राम। चोरों के सरदार ने कहा, पंडित जी, आप तो मुझे नहीं पहचानते होंगे, लेकिन मैं आपको अच्छी तरह जानता हूँ। आपके पड़ोस के गांव से आपकी कीर्ति सुनकर आया हूँ। मेरे गांव में चोरों ने उत्पात मचा रखा है। मैंने सुना है कि आपने अपने गांव से चोरों का सफाया करा दिया। मुझे कोई तरकीब सुझाए कि अपने घर में चोरी नहीं होने दूं और अपने गांव वालों को भी चोरों के प्रकोप से बचने की तरकीबें सुझा सकूं। gonu jha ने जैसे ही चोर की बातें सुनी तो उनका दिमाग तेज गति से काम करने लगा। आज ही दरबार में उन्होंने चर्चा सुनी थी कि उन्होंने जिन चोरों को पकड़वाया था, आज वे सभी कारागार से रिहा हो गए। इस अजनबी का इस तरह अचानक मिलना और चोरों से बचने की तरकीब पूछना उन्हें सामान्य नहीं लगा। मन में उमड़ रहे संदेह पर काबू पाने की कोशिश करते हुए gonu jha ने कहा, अरे भाई, पड़ोस के गांव से आए, तब बताओ, क्या ये पड़ोसी का व्यवहार है कि दरवाजे पर खड़ा होकर बात करे? आया, बोलो, तरकीब भी बताएंगे और चोर का इलाज भी, लेकिन पहले तुम चलो, एक आध गिलास दूध मट्ठा जो भी घर में होगा उससे तुम्हारा अतिथि सत्कार करने दो। चोरों का सरदार बहुत खुश हुआ। उसे लगा कि मनमांगी मुराद मिल गई है। उसने gonu jha से कहा, जैसी आपकी आज्ञा पंडित जी, मेरे जैसा आदमी आपकी बात टालने की हिम्मत भी नहीं कर सकता। बात यह थी कि अंधेरा फैल चुका था। gonu jha उस व्यक्ति को अपने घर ले जाना चाहते थे कि वहां लालटेन की रोशनी में उसे अच्छी तरह देख सके। उनको लग रहा था कि यह व्यक्ति उनके साथ जितने सीधे सच्चे व्यक्ति की तरह व्यवहार कर रहा है वैसा वस्तुतः वह है नहीं। दाल में जरूर कुछ काला है। दूसरी तरफ चोरों के सरदार को लग रहा था कि gonu jha उसके झांसे में आ चुके हैं। अब जब वह उनके घर जा ही रहा है तो इससे यह फायदा अवश्य मिल जाएगा कि gonu jha उसके झांसे में आ चुके हैं। अब जब वह उनके घर जा ही रहा है तो इससे यह फायदा अवश्य मिल जाएगा कि घर में कहाँ क्या सामान रखा हुआ है, उसका अंदाज तो निश्चय ही आसानी से लग जाएगा। gonu jha अपने बैठक में चोरों के सरदार के साथ पहुंचे और उसे आसन पर बैठाया तथा पंडिताइन को आवाज देकर लस्सी बनाने को कहा। लस्सी आ गई तब gonu jha ने लस्सी का लोटा थमाते हुए कहा, लो भाई, लस्सी पियो और अब बताओ कि मुझसे क्या चाहते हो। ऐसा कहते हुए gonu jha ने लालटेन की बत्ती तेज की और चोरों के सरदार की ओर देखने लगे। gonu jha को ऐसा लगा कि इस व्यक्ति को उन्होंने कहीं देखा है, मगर उन्हें याद नहीं आ रहा था कि कहाँ और कब। चोरों के सरदार ने पुनः अपनी वही बात दोहराई और घर में इधर उधर देखते हुए लस्सी पीने लगा।
अचानक gonu jha को याद आया, अरे ये तो वही आदमी है जिसको उन्होंने अपने घर में पलंग के नीचे चोरी की मंशा से छुपे रहने पर एक रात पड़ोसियों को बहुत चालाकी से पुकार कर पकड़वाया था। बस फिर क्या था, उन्होंने क्षण भर में समझ लिया कि यह चोर उनसे बदला लेने के इरादे से ही आया। उन्होंने इस बात को प्रकट नहीं होने दिया और कहा, अच्छा हुआ भाई तुम यहाँ आ गए। मुझे लगता है कि भगवान ने ही तुम्हें मेरी मदद के लिए भेजा है। तुम्हारी मदद तो बाद में होगी, मेरी तो समझो कि हो गई। चोरों का सरदार gonu jha की बात सुनकर चकरा गया। अरे ये क्या कह रहे हैं पंडित जी आप, मैंने क्या मदद कर दी आपकी? आगे की कहानी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करें।